फ्रेंड्स, आज मैं लेके आई हूँ दादी नानी वाली मसाला गुड़ बर्फ़ी की रेसिपी, जो कि इसे ज़माने से दादी नानियाँ बनाते आ रही हैं। इसे खाने से जोड़ों की दर्द, घुटनों की दर्द, आँखों, बालों और कमजोरी, थकान इसे खाने से दूर होती है और सर्दी जुकाम भी इसे खाने से नहीं होती है। इसमें वो सारे पोषक तत्व हैं जो कमजोरी, जोड़ों की दर्द, थकान, आँखों, बालों और त्वचा, ये सारी बीमारियाँ दूर करती है इसे खाने से। तो फ्रेंड्स, इस रेसिपी को आप एक बार ज़रूर ट्राई करें। इसमें वो सारे पोषक तत्व हैं जो कि आप इसे खा के पूरे सर्दी, इसे खा के बिना तबीयत खराब किए आप पूरा सर्दी निकाल सकते हैं। तो एक बार आप इस रेसिपी को ज़रूर बनाकर ट्राई करें। चलते हैं इस रेसिपी को बनाने के लिए। तो फ्रेंड्स, देख सकते हो हमने यहाँ पे हमने यहाँ पे आधा केजी गुड़ ले लिया है। आप यहाँ पे कोई सा भी गुड़ ले सकते हो। अगर आपको देसी गुड़ मिल जाए तो वो और भी बढ़िया होता है फ्रेंड्स। तो हमने यहाँ पे आधा केजी गुड़ ले लिया है। आपको जिस तरीके से सुविधा लगे आप उस तरीके से गुड़ को काट ले या फिर ग्रेट कर ले। तो मैं गुड़ को इस तरीके से काट के बनाऊँगी। तो मुझे इस तरीके से एकदम आसान लगता है और गुड़ एकदम आराम से कट जाता है। तो फ्रेंड्स, गुड़ में बहुत सारे फ़ायदे होते हैं। गुड़ को सर्दियों के मौसम में खाया जाता है। खाना के बाद फ्रेंड्स, गुड़ खाना बहुत लोगों को पसंद हो तो इस तरीके से गुड़ का बना के आप खा सकते हो। तो फ्रेंड्स, हमने गुड़ को इस तरीके से एकदम बारीक काट लिया है। अब हम चलते हैं गैस की तरफ। फ्रेंड्स, गैस में हमने कढ़ाई रख दिया है और हमने यहाँ पे कुछ ड्राई फ्रूट्स ले लिया है, जो कि इसे हम ड्राई रोस्ट कर लेंगे। ड्राई फ्रूट्स और मसाले मिलके और भी हेल्दी बन जाते हैं, तो इसलिए आप इस ड्राई फ्रूट्स को ज़रूर लें। तो फ्रेंड्स, इस ड्राई फ्रूट्स को हम कढ़ाई में डाल देंगे। तो फ्रेंड्स, ठंड के मौसम में आप ड्राई फ्रूट्स तो खाते ही हैं, तो आप इसे अगर मसाले के साथ इस तरीके से बनाकर खाते हैं और भी हेल्दी हो जाती है। और इसे हम ड्राई रोस्ट कर लेंगे। सर्दियों में हम ड्राई फ्रूट्स लेते हैं तो फ्रेंड्स, इसमें iron, calcium, vitamin, omega three fatty acid इसमें प्रचुर मात्रा में होती है फ्रेंड्स। तो इसे आप ठंड के मौसम में ज़रूर खाएं। हम इसे लो फ्लेम पे ड्राई रोस्ट कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, अगर इनमें से कोई ड्राई फ्रूट्स आपके पास ना हो तो आप यहाँ पे ड्राई फ्रूट्स को कम ज़्यादा कर सकते हो। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे देख सकते हो ड्राई फ्रूट ड्राई रोस्ट हो चुका है। मखाने को हम इस तरीके से चूर करेंगे तो देख रहे हैं मखाने एकदम चूर चूर हो जा रहा है, तो मतलब ये एकदम अच्छी तरह से ड्राई रोस्ट हो गई है। जो इस पे हमने और भी चीज़ें डाली हैं, सारी चीज़ें एकदम अच्छी तरह से ड्राई रोस्ट हो गई है। तो अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। अब हम कढ़ाई को अच्छी तरह से साफ़ कर लेंगे।
अब हम इसमें आधा कप के करीब तिल ऐड करेंगे। तिल में कैल्शियम भरपूर मात्रा में होता है फ्रेंड्स। तिल खाने से आपके जोड़ों के दर्द, जो भी पुराने दर्द वर्द होते हैं, वो सारे ख़त्म होते हैं। तो तिल ज़रूर खाना और तिल हड्डियों को मजबूत करता है। अब हम इसमें एक टेबलस्पून जितना सौंफ ऐड करेंगे। सौंफ आँखों के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है, तो सौंफ को इसमें आप ज़रूर ऐड करें। अब हम इसे ड्राई रोस्ट कर लेंगे। यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे तिल भी भून चुका है। तो अब हम फ्लेम को बंद करेंगे। जितने भी ड्राई फ्रूट्स है फ्रेंड्स, सबको ठंडा करके उसके बाद हम इसे दरदरा पीस लेंगे। अब हम ड्राई फ्रूट्स को पीस लेंगे तो ड्राई फ्रूट्स यहाँ पे ठंडा हो गया है। इसे हमें बिल्कुल पाउडर की तरह नहीं पीसना है, इसे हमें दरदरा ही पीसना है। तो फ्रेंड्स, हमने यहाँ पे ड्राई फ्रूट्स को इस तरीके से एकदम दरदरा पीस लिया है। अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। तिल भी ठंडा हो गया है तो तिल को भी हम पीस लेंगे। हमने यहाँ पे गैस में कढ़ाई रख दिया है। कढ़ाई में हम एक टेबलस्पून जितना घी ऐड करेंगे। हमने यहाँ पे देसी घी लिया है। घी डालने से फ्रेंड्स ये बर्फ़ी एकदम सॉफ्ट बनती है। हमने यहाँ पे एक छोटा टुकड़ा अदरक को इस तरीके से ग्रेट करके ले लिया है। तो सर्दी जुकाम होता है फ्रेंड्स तो अदरक आप ज़रूर खाते हो। इस तरह से अगर आप इस बर्फ़ी में डाल के खाएँगे तो आपको सर्दी जुकाम बिल्कुल भी छू नहीं सकती है। अदरक ठंड के मौसम के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है, तो अदरक तो ज़रूर ही खाना चाहिए, इससे खांसी जुकाम नहीं होता है। तो अदरक को हम पहले अच्छी तरह से भून लेंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पे ये अदरक भून चुका है। अब हम इसमें आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे। तो हल्दी को भी हमने इस तरीके से भून लिया है। जो हमने गुड़ को काट के रखा है उसे ऐड कर लेंगे। तो फ्रेंड्स गुड़ को हमें बहुत ज़्यादा पकाना नहीं है, सिर्फ हमें गुड़ को हमें मेल्ट करना है और इसे हमें लगातार चलाते रहना है। गुड़ को अगर आप काट के लेंगे या फिर ग्रेट करके लेंगे तो ये बहुत जल्दी मेल्ट हो जाएगी, आपको बहुत देर तक पकाना नहीं होगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देख सकते हैं गुड़ मेल्ट हो गया है। तो अब हम यहाँ पे गैस को बंद कर देंगे। तो हमें सिर्फ गुड़ को मेल्ट करना है, इसे बहुत ज़्यादा बिल्कुल भी नहीं पकाना है। और हमने जो यहाँ पे पीस के रखा था ड्राई फ्रूट्स उसे ऐड कर लेंगे। तो हमने जो पीस के रखा था ड्राई फ्रूट्स उसे ले लिया है और जो हमने तिल को भी पीस के रखा है उसे भी ले लिया है। अब हम इसे गुड़ में अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे।
तो यहाँ पे फ्रेंड्स हमने सभी चीज़ों को अच्छी तरह से डाल मिक्स कर लिया है। अब हम यहाँ पे टेस्ट के लिए काला नमक ऐड करेंगे। इसे इस बर्फ़ी में डालने से इस बर्फ़ी का टेस्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। अब हमने यहाँ पे आठ से दस काली मिर्च को इस तरीके से कूट के ले लिया है। ये खांसी जुकाम में फ़ायदेमंद होता है तो इसलिए आप काली मिर्च को ज़रूर ऐड करें। और हमने यहाँ पे छोटा टुकड़ा दालचीनी ले लिया था, उसे इस तरीके से पीस के ले लिया है। ये भी बहुत फ़ायदेमंद होता है तो इसे भी आप ज़रूर ऐड करें। अब हमने यहाँ पे आठ से दस तुलसी पत्ते को इस तरीके से बारीक तोड़ के ले लिया है तो इसे भी हम इसमें डाल देंगे। ये सारे चीज़ें इसमें ज़रूर ऐड करें। ये खाने में बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। इसे अगर आप डेली लेते हो तो कभी भी आपको सर्दी जुकाम खांसी नहीं होगा। तो आप इन सब चीज़ों को डाल के ज़रूर बनाएँ। अब हमने यहाँ पे चार इलायची इस तरीके से कूट के ले लिया है। अब हम इन सबको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अगर आपका गुड़ टाइट हो गया हो तो आप यहाँ पे गैस को ऑन कर सकते हो। अब ये सारी चीज़ें अच्छी तरह से मिक्स हो चुकी है तो अब हम यहाँ पे फ्लेम को बंद कर देंगे। तो अब अब हम इसे थाली में फैला लेंगे। गुड़ को हम थाली में फैला लेंगे। तो यहाँ पे देख सकते हो फ्रेंड्स, गुड़ को हमने एकदम अच्छी तरह से थाली में फैला लिया है। अब हमें इसी टाइम इसमें कट लगा लेना होगा। अगर इसे हम बाद में लगाएँगे तो फिर ये नहीं टूटेगा। तो हमें इसे इस तरीके से कट लगा लेना है। तो इसी तरह हम इसे स्क्वायर शेप में काट लेंगे। तो फ्रेंड्स, हमने यहाँ पे इस तरीके से स्क्वायर शेप में कट लगा लिया है। अब हम इसे एक से दो घंटे के लिए सेट होने के लिए रख देंगे। फ्रेंड्स, यहाँ पे देख सकते हो बर्फ़ी एकदम अच्छी तरह से जम गई है। तो फ्रेंड्स, अब हम बर्फ़ी को इस तरीके के स्पेचुला से इसे हम निकालेंगे। तो इस तरीके से करने से फ्रेंड्स एकदम आराम से बर्फ़ी निकल आती है। तो इस बर्फ़ी को हमने पहले से ही कट लगा के रख लिया था, तो देख सकते हो ये बर्फ़ी एकदम आराम से अलग-अलग हो जा रहा है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे एकदम टेस्टी सी हेल्दी सी बर्फ़ी बनके तैयार हो गई है। अगर तो आज की रेसिपी मेरी पसंद आई हो फ्रेंड तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। इसी तरह मैं आपके लिए नई नई रेसिपी लेके आते रहूँगी। तब तक के लिए बाय बाय।